भगवान की मरजी, जीवन की सीख देने वाली कहानी, एक आदनी मंदिर में सेवक था, उसका काम मंदिर की साफ सपाई करना था, भक्तो और शरधालों द्वारा दिये गए, दान में से थोड़ा बहुत उसे मंदिर के पुजारी द्वारा दे दिया जाता, इसी से उसकी जिन्दगी कितनी असान है, आपको बस एक जगह अराम से खड़े रहना होता है, मेरी जिन्दगी को देखो, कितनी कठीन जिन्दगी जी रहा हूं मैं, दिन पर कड़ी मेहनत करता हूं, तब कहीं दो जून की रोटी नसीब हो पाती है, काश मेरी जिन्दगी भी आपकी तह रहे होती उसकी बात सुनकर भगवान बोले तुम जैसा सोच रहे हो वैसा नहीं है मेरी जगे नहीं तो है आपकी तरह हैं तो मैं भी दिनबर खड़े रह सकता हूँ इस पौन सी बड़ी बात है मंदिर का सेवक बोला तुम नहीं कर पाऊ गए इस काम में बहुत धहरी की आफशता पड़ती है भगवान बोले मैं जरूर कर पाऊंगा आप मुझे एक दिन अपरी जिन्दगी जीने दीजिए आप जैसा बताएंग मैं वैसा ही करूँगा मंदिर का सेवक जित करने लगा उसकी जित के आगे भगवान मान गए और बोले ठीक है आज पूरा दिन तुम मेरी जिन्दगी जीता हूँ लेकिन मेरी जिन्दगी जीने के लिए तुमें कुछ शर्टे माननी होंगी मैं हर्शर्ट मानने को तयार हूँ भगवान जी सेवक बोला ठीक है तो ध्यान से सुनो मंदिर में दिन बार बहुत से लोग आएंगे और तुमसे बहुत कुछ कहेंगे कुछ तुमें अच्छा बोलेंगे तो कुछ बुरा सेवक भगवान की जगए मूर्ती बनकर खड़ा हो गया भगवान मंदिर की साफ सपाई का काम निप्टा कर वहां से चले गए उस समय बीतने के बाद मंदिर में एक धनी वैपारी आया भगवान से प्रातना करते हुए वैब बोला भगवान जी मैं एक नई फैक्टरी डाल रहा हूँ मुझे आशिवाद दीजिए कि यह फैक्टरी अच्छी तरह चले और मैं इससे अच्छा मुनाफ़ा कमाऊं प्रातना करने के बाद वैब प्रणाम करने के लिए नीचे चुपा तो उसका बटुआ गिर गया और भगवान से बोला भगवान जी होद गरीवी में जीवन काट रहा हूँ परिवार का पेट पालना है मा की दवाई की वैस्ता करनी है समझ नहीं पा रहा हूँ कि इतना सब कैसे करूं आज देखो मेरी पास बस एक रुपिया है इससे मैं क्या कर पाऊंगा आप ही कुछ चमतकार करोगा मेरे लिए धनकी वैस्ता कर दो प्रातना करने के बाद जैसे ही वैजानी को हुआ उसे नीचे गिरा हुआ वैपारी का बटुआ दिखाई दिया इसने बटुआ उठा लिया और भगवान को धन्यवाद देते हुए बोला भगवान जी आप धन्य हैं आपने मेरी प्रातना इतनी जल्दी सुनने इन पैसों से मेरा परिवार कुछ दिन भोजन कर सकता है मा की दवाई की भी व्यवस्ता हो जाएगी भगवान को धन्यवाद दे कर वहाँ से जाने लगा तब भगवान बने मंदि के सेवा का मन हुआ कि उसे बता दे कि वह बटवा तो व्यविपारी का है उसे मैंने नहीं दिया है वह जो कर रहा है रहा चोरी है लेकिन वै चुप रहने के लिए विवस्ता इसलिए मन मार का खड़ा रहा मंदिर में आने वाला तीसरा जैती एक नाविक था वे 15 दिन के लिए समुदरी यात्रा पर जा रहा था बग्वान से उसने प्रात्ना की की उसकी यात्रा सुरक्षित रहे और वे साकुशर वापस आ सके वे प्रात्ना करी रहा था कि धरनी व्यपारिवां आ गय वे अपने साथ पुलिस भी लेकर आया था नाविक को देखकर वे पुलिस से बोला मेरे बाद ये मंदिर में आया है जरू इसने ही मेरा बटवा चुराया होगा आप इसे एक रफ्तार कर लीजिए पुलिस नाविक को पगड़कर ले जाने लगी भवान बने आदमी को अप अपने सामने होता हुआ ये अन्या सहन नहीं हुआ शर्ट अनुसार उसे चुप रहना था लेकिन उसे लगा कि बहुत गलत हो चुका है यदि अब मैं चुप रहा तो एक बेक कसूर आदमी को वेर्थ नहीं सजा वगतनी पड़ेगी उसने अपनी चुपी तोड़ते हुए कहा आप गलत व्यक्ति को पकर कर ले जा रहे हैं ये बटवा इस नाविक ने नहीं बलकि इसके पहले आए गरीब व्यक्ति ने चुप आया है मैं भगवान हूं और मैंने सब देखा है पुलिस भगवान की बात कैसे नहीं मानती उनकी बात मानकर उन्होंने नाविक को बताया कि आज मैंने एक व्यक्ति के साथ नय होने से रोका है देखें आपकी जिन्दी जीकर आज मैंने कितना अच्छा काम किया है उसकी बात सुनकर बगवान बोले ये तुमने क्या किया मैंने तुमसे कहा था कि चुपचाप मूर्ती बनकर खड़े रहना लेकिन वैसा न जाता और वेपारी के पाप भी कुछ कम हो जाते जिस नावी को तुमने समुद्री यात्रा पर भेज दिया है और वे जीवित वापिस नहीं आ पाएगा समुद्र में बहुत बड़ा दुपान आने वाला है यदि वे कुछ दिन जेल में रहता तो कम से कम बच जाता सेवक क यह सुनकर एसास हुआ कि वे तो बस वही देख पा रहा था जो आखों के सामने हो रहा था उन सब के पीछे की वास्तिक्ता को वे देख ही नहीं पा रहा था जबकि भगवान जीवन के हर पहलू पर विचार अपनी योजना बनाते हैं और लोग के जीवन को चलाते हैं हम देख भगवान को दोश जहें लगते हैं हम यह समझ नहीं पाते कि इन सब के पीछे भगवान की कोई ना कोई योजना चुपी कोई होती है ऐसे समय में हमें भगवान पर विश्वास रखकर धैरे धारन करने की आप शक्ता है इसलिए चिंता ना करें यदि आपकी मर्जी स कुछ नहीं हो रहा तो इसका अर्थ ही है कि भगवान की मर्जी से हो रहा है और भले ही देर से ही सही भगवान की मर्जी से सब अच्छा ही होता है थैंक यू यह कहाने पूरी सुनने के लिए